इसे ऐसे कहें जैसे आप इसका अर्थ लगाते हैं दह 11 दिसंबर 2023 विश्वास की घोशना मैं घोशना करता हूँ मैं विशेश असाधरन और अलोकिक हूँ मैं अपने जीवन पर अफिसियो तीन बीज घोशिक करता हूँ मैं जो कुछ भी मांगता हूँ या सोचता हूँ परमेश्वर उससे कही बढ़कर बहुतायत से करता है मैं इश्वर का सम्मान करता हूँ और सबसे पहले उन्हें ढूनता हूँ और उनके सभी आशिरवाद मुझ पर जुड़ जाते हैं इश्वर की कृपा मेरा पीछा करती है और मुझ से आगे निकलती है मैं सही समय पर सही जगे पर हूँ लोग मेरे लिए अच्छा बनने के लिए अपने रास्ते से हट जाते हैं मैं इश्वर के कृपा से घिरा हुआ हूँ यह मेरी घोशना है दिव्य स्वास्त की स्विकारोती मेरा जीवन मुझे सीमाओं, संकर्मनों और बिमारियों से उपर रखता है मैं ऐसी किसी भी चीज से पूरी तरह छुटकारा पाच चुका हूँ जो दुख पहुँचाती है या बांधती है क्योंकि मेरे पास मसी में शाश्वत जीवन है मैं गवाई देता हूँ कि मैं मसी में स्वस्त, मजबूत और हमेशा के लिए धन्य हूँ आमेन मेरे पास वह होगा जो मैं कहूँगा येश्यू के नाम में मैं मजबूत हूँ, मैं स्वस्त हूँ, मैं धन्य हूँ, मैं धनी हूँ, मैं शक्ति शाली हूँ, मैं अभिशिक्त हूँ, मैं स्वतंत्र हूँ, मैं इश्वर का प्रिय हूँ, मैं इश्वर और मानव जाती का क्रपा पात्र हूँ मैं वही बोलता हूँ जो मैं देखना चाहता हूँ, न की जो मैं देखता हूँ, मैं एक अनमोल बीज हूँ, मैं अपने ईश्वर के घर में अच्छी जमीन पर लगाया गया हूँ, मैं अपने प्रभु के दरबार में ताड के पेड की तरह फलता फूलता हूँ, मैं हर मौसम म मैं प्रचूर मात्रा में फल उत्पन करता हूं। मैं प्रभू में रस और हरे रंग से भरा हुआ हूं। और बुड़ापे में भी मैं ताजा और फलता फूलता रहूंगा। मेरा पता मुर्जाता नहीं है। और जो कुछ भी मैं करता हूं वे येशु के नाम में सम्रिद होत है चीजे हमेशा मेरे लिए येशु के नाम में काम कर रही है मैं मसी येशु में हर आध्यात में का अशिरवात का प्राप्त करता हूं मैं एक आत्मा हूं मेरी आत्मा में एक अंतरमन है मेरी आत्मा और मेरा अंतरमन एक भौत एक शरीर में रहते हैं मेरी आत्मा मेरे अंतरमन को निर्देश देती है मेरा अंतरमन सुनता है प्राप्त करता है और मेरे शरीर को निर्देश देता है और मेरा शरीर पालन करता है येश्यु के नाम में मैं अपने शरीर से बोलता हूं इश्वर का अविनाशी जीवन मेरे जीवन में हमेशा इस्पष्ट और व्यक्त होता है, मैं अपने शरीर के हर विवरण के लिए जीवन बोलता हूं, मैं अपने मनुभाव से बात करता हूं, परिपून बनूं, मसी के मनुभाव की तरह, और मैं तुम्हें परमेश्वर के वच्चन से संरेखितोने की आज्या द मैं अपनी सनाई और नसों से जीवन बोलता हूं, मैं अपनी मास पेश्यों सनाई बंधन को ताकत बोलता हूं, मैं अपने दिल से जीवन शक्ती बोलता हूं, मैं अपने फेफडों रुत्तकों से सामन्य वेंटिलेशन और परफ्यूजन अनुपाद बनाए रखने के लिए बात करता हूं मैं अपनी किड़नी लीवर और अगनाशे को पूनता बोलता हूं मेरे खून की हर कोशिका में जीवन है मेरी हड्डिया जोड और काटेलेज संरेखित मजबूत और द्रण हैं मेरे पूरे उपरी और निचलेंग उतकश रूप से कारे करते हैं मेरी आखें इस पश्डूप से और पूरी तरीके से देखती है और मेरे कान काम करते हैं बहतरीन मेरी तवचा एक नवजाच्छे शुवर ईश्वर की सुन्दर्ता की तरह चिकनी और स्वस्थ है मेरे बालों के रूम कस गए हैं मैं अपने बालों को इस्तिर रहने की आग्या देता हूं औ मेरे दात, मसूडे, जबडे की हड़ियां और तंत्री का और रक्त की आपूर्ती सभी स्वस्थ मजबूत और परिपून हैं मेरे सभी हार्मोन और नियूरो केमिकल ट्रांस्मीटर एक दूसरे के साथ पून सामन जस्य में हैं और अपने कारियों को सामानने रूप से निश मसाद करने में सक्षम हैं और चया पच्चे अप्षिष्ट उत्पाद नियमित रूप से उत्सरजित होते हैं मैं खाने तकनीक मीडिया शितलता गपशप आलस्य अधिक नींद सुस्ती और बाद्यकारी खरीदारी में सभी प्रकार की व्यसनों जैसे शराब निकोटीन ड् धातुमान आत्यदिक भोग को कैद करता हूं और मसी की आज्याकारिता में लेता हूं जैसा येशु वैसा ही मैं ईश्वर ने जो कुछ भी बनाया है वह मेरे लिए जीवन और चंगाई है इसलिए खादे परदार्तों धूल जानवरों आधी अलर्जी का मुझ पर कोई अधिकार दिया है मेरा पुरुष प्रजनन तंत्र प्रयाप्त मात्रा में और अच्छी गती शिलता वाले शुक्राणों का उत्पादन और जमा कर रहा है मेरा महिला प्रजनन तंत्र समय परंडे की कोशिकाओं का उत्पादन कर रहा है जनम तक भ्रून की रक्षा और और मैं मेरे शरीर में किसी भी प्रकार की खराबी और विक्रति को येशु के नाम पर मना करता हूँ विध्यान चया पचे और शरीर क्रिया विध्यान मसी येशु में परिपून है महिमा, हालेलूया, आमेन पिता ईश्वर मुझे प्यार करते हैं, मुझे पता है कि मैं जानता हूँ पुत्र ईश्वर मुझे प्यार करता है, मुझे पता है मैं जानता हूँ पवित्र आत्मा ईश्वर मुझे प्यार करता है, मैं जानता हूँ कि मैं जानता हूँ शालूम